इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं कि इस एप्लिकेशन में अगर आपको इस तरीके से दिखाए देता है Enable to detect your sim, please insert physical sim or configure a sim to proceed if already present, please check if it properly installed देखे, सबसे पहले हमें application को पता कराना होता है कि इसके अंदर क्या-क्या दिक्कत है दिक्कत को solve करवाने के लिए, अब मैं solve तो पूरा 100% आपको एक ही step में नहीं बताऊँगा, दूसरे step में बताऊँगा कि problem क्या है बट application को detect भी करना होता है, तो उसके लिए हमें detect करवाने के लिए phone की settings में जाना पड़ेगा सबसे पहले उसके बाद यहाँ पर हमें अपने apps में जाना पड़ेगा, तो apps में चलते हैं, एपस में जाने के बाद यहाँ पर हमें fincare application को find कर लेना होगा, ठीके? तो यह रही fincare application, इसको find कर लेना है, अब देखें, यहाँ से इन सारी permissions को आपको allow करते पर चले जाना, क्योंकि अगर एक आदी भी बंद होगी, तो वो detect नहीं कर पाएगे, अब detect क्या करना है इसको, कि आपके phone में जो SIM है, जिससे आप process कर रहे हैं, वो आपके SIM में डला करता है, unavail to detect your SIM, ठीक है, इस तरीके से जिस तरीके साफ सामने देख सकते हैं, तो हमें detect करना पड़ेगा, अपने SIM, अपने phone के अंदर SIM को पहले, उसके बात process करना पड़ेगा, अगर हम यह change कर लेते हैं, तो फिर कोई दिक्कत नहीं आती बनना, दर्वाइस इसी तरीके से आती रहती है, तो SIM डाली हैं आपर, और अगर no service है, तो एक दफ़े लिकाल कर डाली है, तो आ जाएगा यह, ठीक है, बस आपके phone में SIM आना चाहिए, फिर यहां से चल जाएगा, तो यह process रहता है, इसका, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक कर दीजेगा, और च